हे दोस्तों, वेलकम टू Studytechniques। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि वो कौन सी बेस्ट बुक्स हैं जो हमारी हेल्प करेगी SSC CGL की प्रिपरेशन में। मैं श्योर हूं कि आपने इन बुक से प्रिपरेशन कर ली तो विदाउट कोचिंग आप लोगों की बहुत अच्छी तैयारी हो जाएगी। पहले हम बात करते हैं रीजनिंग की। रीजनिंग के लिए one of the best book है किरण पब्लिकेशन की एसएससी रीजनिंग चैप्टर वाइज। इसमें बहत्तर सौ प्लस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हैं जो कि चैप्टर वाइज डिस्ट्रीब्यूट किए गए हैं डिफरेंट सेक्शन में, वर्बल और नॉन वर्बल में। इस बुक को करने के बाद आपको 45 प्लस नंबर लाने से कोई नहीं रोक सकता, क्योंकि यह बुक स्पेशल एसएससी के पैटर्न पर है। इसमें वो सभी क्वेश्चन हैं जो एसएससी डिफरेंट एग्जाम में पूछता है, जैसे SSC CGL, CPO, CHSL, MTS etcetera. तो ये सबसे इजी सेक्शन है, आप बहुत अच्छी तरह प्रिपेयर कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं जीके सेक्शन की। इस सेक्शन में सबको प्रॉब्लम रहती है क्योंकि जीके को एक वास्ट सब्जेक्ट माना जाता है। बट आप आज मैं आपको बुक बताने जा रहा हूँ, इससे आपकी काफ़ी बढ़िया तैयारी हो जाएगी, जिससे आपको 35 प्लस नंबर इजीली आ सकते हैं। बट इसके लिए आपको इन बुक्स पर अच्छी मेहनत करनी पड़ेगी, जो अभी मैं आपको बताने जा रहा हूँ। पहली बुक है Lucent Gk। ये दोनों लैंग्वेज में अवेलेबल है, बट पर्सनली मैंने इंग्लिश वर्जन को यूज किया है जो कि काफ़ी अच्छी लिखी हुई है। दूसरी बुक है किरण पब्लिकेशन की SSC General Awareness chapter wise. इसमें 9100 प्लस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है। इन दोनों बुक्स को बड़ी स्मार्ट वे में यूज करना पड़ेगा। फॉर एग्जांपल, जैसे हम पॉलिटी पढ़ रहे हैं पहले लूसेंट से, तो पहले हमने मान लिया पॉलिटी से प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर के बारे में पढ़ रहे हैं, तो उसके बाद वो टॉपिक हमने किरण वाली बुक से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन लगाकर भी करना है, क्योंकि इससे हमें यह पता लगेगा कि प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर में एसएससी किस किस टाइप के क्वेश्चन पूछता है पॉलिटी में। तो किरण की बुक जीके को बहुत अच्छी तरह डिस्ट्रीब्यूट किया है चैप्टर वाइज में, इसलिए हमें जीके सेक्शन से, मतलब जो किरण वाली बुक है उससे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करना काफी इंपॉर्टेंट है, जिससे हमें पता लगेगा कि क्या किस पैटर्न पर एसएससी क्वेश्चन पूछता है डिफरेंट टॉपिक में जीके से। तो अब हम बात करेंगे मैथमेटिक्स की। इसके लिए मैं रिकमेंड करूंगा किरण पब्लिकेशन की एसएससी मैथमेटिक्स चैप्टर वाइज। इसमें 7100 प्लस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है। इसमें अर्थमेटिक प्लस एडवांस दोनों मैथ दोनों हैं। इस बुक में 71 से ज्यादा क्वेश्चन है जो कि चैप्टर वाइज डिस्ट्रीब्यूट किए गए हैं। एसएससी में ज्यादातर क्वेश्चन रिपीट होते हैं, सिर्फ वैल्यू चेंज कर करके एसएससी क्वेश्चन पूछता रहता है और नए क्वेश्चन बनते रहते हैं। वैसे भी हर साल इतने क्वेश्चन, नए क्वेश्चन एसएससी नहीं बना सकता, और 7100 प्लस में वो सभी क्वेश्चन हैं जो हर एसएससी हर साल डिफरेंट एग्जाम में पूछता रहता है। सो इस बुक से आप लोगों की प्री की बहुत अच्छी तैयारी हो जाएगी। इसके अलावा यदि किसी के पास 7300 प्लस राकेश यादव सर की बुक है तो वो भी काफी अच्छी बुक है। अब हम बात करेंगे इंग्लिश सेक्शन की। इंग्लिश को दो सेक्शन में बांट कर पढ़ना चाहिए। पहला सेक्शन ग्रामर पार्ट, दूसरा सेक्शन वर्बल पार्ट।
ग्रामर पार्ट जैसे टेंस हो गया, voice, preposition, error finding etcetera. Verbal part जैसे antonym, synonym, one word substitution. So English के लिए आपके पास पहले तो ग्रामर के लिए मिरर ऑफ कॉमन एरर होनी चाहिए। इसमें ग्रामर पार्ट बहुत अच्छी तरह से एक्सप्लेन किया गया है, बट इसमें वर्बल सेक्शन नहीं है। मिरर ऑफ कॉमन एरर काफ़ी अच्छी बुक है, जो कि इसमें ग्रामर पार्ट काफ़ी अच्छी तरह एक्सप्लेन किया गया है, जो कि आप इस पर स्क्रीन पर देख सकते हैं। दूसरी, आप एस पी बख्शी की जनरल इंग्लिश ले सकते हैं। इसमें वर्बल प्लस ग्रामर दोनों बहुत अच्छी तरीके से एक्सप्लेन किया गया है। इसमें से यदि आपने सारा वर्बल पार्ट कर लिया तो एसएससी के वर्बल के लगभग सभी क्वेश्चन हो जाएंगे। यदि किसी के पास नीतू सिंह की प्लिंथ टू पैरामाउंट है तो वो भी काफ़ी अच्छी बुक है, पर पर्सनली मैंने यूज़ नहीं की है। इन सब को करने के बाद प्रैक्टिस सेट लगाना मत भूलना, क्योंकि इसी से हमें अपनी तैयारी का पता लगता है। प्रैक्टिस सेट आप किसी का भी ले सकते हैं, जैसे M B publication, Paramount, K D campus, Arihant, जो भी आपको अच्छा लगे। तो इसी से प्रैक्टिस सेट से हमें अपनी प्रिपरेशन का पता लगता रहता है, हमें पता लग, पता लगता है कौन सा सेक्शन हमारे स्ट्रॉन्ग है, कौन सा सेक्शन हमारा वीक है। तो प्रैक्टिस सेट आपको कम से कम हफ्ते में एक या दो बार तो देना ही चाहिए। ये आपको कम से कम एक या दो सेक्शन पार्ट, मतलब आपने रीजनिंग या जीके फॉर एग्जांपल आपने कर लिया, तो उसी के बाद आपको प्रैक्टिस सेट लगाना स्टार्ट करना। कम से कम आपके दो सब्जेक्ट हो जाने चाहिए, तभी आप प्रैक्टिस सेट लगाना स्टार्ट करना। तो सो इस वीडियो में बस इतना ही। यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, और अभी तक आप चैनल से नहीं जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.